Hello friends, welcome again. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सुगौली की संधि के बारे में। सुगौली की संधि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है as far as UPSC is concern. चाहे आप यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं, चाहे आप हिमाचल का कोई भी टेस्ट दे रहे हैं, इसमें से एक आध क्वेश्चन आ ही जाता है किसी न किसी रूप में। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सुगौली की संधि कब हुई, कहाँ हुई और क्यों हुई, ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो कब हुई ये मैं आपको बात बताता हूँ। पहले सुगौली की संधि 2 दिसंबर सन 1815 में साइन की गई। 2 दिसंबर सन 1815 में साइन हुई। और साइन किस किस ने की इसके ऊपर? पहली बात तो हुई किस किस के बीच में, तो हुई नेपाल और अंग्रेजों के बीच में, नेपाल और अंग्रेजों के बीच में, इंग्लैंड के बीच में, अंग्रेजों की ओर से कंपनी के साइन किए थे। 2 दिसंबर 1815 को साइन हुए इसके ऊपर। और साइन किसने किसने किए? नेपाल की ओर से राजगुरु थे उनके, और उनका नाम था गजराज मिश्र। गजराज मिश्र ने साइन किए इस संधि के ऊपर नेपाल की ओर से। और कंपनी की ओर से किए साइन पेरिस ब्रैडशॉ, कंपनी की ओर से पेरिस ब्रैडशॉ ने साइन किए इस संधि के ऊपर। और ये संधि लागू हुई थी 4 मार्च 1816 को। ये आपने ध्यान रखना है। अगर पूछा जाए संधि कब हुई तो 1815 को हुई थी, लेकिन संधि लागू जो हुई थी 4 मार्च 1816 को हुई थी जाके। अब प्रश्न ये उठता है कि संधि की ज़रूरत क्यों पड़ी? आखिर नेपाल और अंग्रेज जो थे, गोरखे जो और अंग्रेज थे, उनको संधि की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो इसके लिए आपको कुछ समझना पड़ेगा पहले, और उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मैप के ऊपर। तो फ्रेंड्स ये है मैप, और ये मैप आप देख रहे हैं ऊपर लिखा है इंडिया इन 1805, भारत 1805 की स्थिति है ये। तो 1805 में जब भारत के आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आप नेपाल भी देख रहे हैं। नेपाल देखिए बहुत लंबा चौड़ा एरिया में फैला था, और ये यहाँ से होता हुआ यहाँ से होता हुआ हिमाचल तक, यहाँ पर सिक्किम इसके कब्जे में था, और ये हिमाचल तक कब्जे इन्होंने गोरखों ने कब्जा कर रखा था। बहुत ताकतवर थे उस टाइम नेपाल का शासक। और नेपाल में एक भीमसेन थे, भीमसेन शासक तो नहीं थे लेकिन वहाँ पर क्या थे, पीएम थे वो, तो वो बहुत पावरफुल थे और उनके अंडर जो था नेपाल ने बहुत तरक्की की थी। तो नेपाल ने सिक्किम के ऊपर कब्जा कर लिया, इधर आके गढ़वाल, कुमायूं और गढ़वाल के ऊपर कब्जा कर लिया। यहाँ पर सिरमौर, हमारे सिरमौर का एरिया या और आपको अगर हिमाचल से रिलेट करते हैं तो हिमाचल में आपको पता है कि जो गोरखे थे अमर सिंह थापा, आपने नाम सुना होगा, अमर सिंह थापा जो थे उन्होंने कांगड़ा का किला घेर रखा था। इनको महाराजा संसार चंद को घेर रखा था, बिलासपुर के राजा महानचंद ने बुलवाया था उनको। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है राजा संसार चंद वाली, तो आप उस वीडियो को देखें, मैं लिंक दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, और साथ में आप ऊपर आई का बटन जब दिखेगा तो वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको राजा संसार चंद की हिस्ट्री मिल जाएगी। वहाँ पर उस अमर सिंह थापा का जिक्र भी किया गया है। तो अमर सिंह थापा था वो कांगड़ा का किले तक, कांगड़ा किला जो था यहाँ जैसे कहीं है हिमाचल में, तो यहाँ से लेके सिक्किम तक जो था इनका सारा नेपाल का एरिया था, बहुत बड़ा एरिया था ये। और जिस टाइम ये अपनी साम्राज्य को फैला रहे थे, क्योंकि इनका एक सपना था कि अलग बहुत बड़ा और पहाड़ी राज्य बसाना, और उधर से अंग्रेज, अंग्रेजों ने भी 1805 जैसी हम बात कर रहे हैं, तो 1805 क्या जो लड़ाई हुई थी जो 1814 में स्टार्ट हुई थी, तो 1814 में उस टाइम तक अंग्रेज भी अपने शासन को क्या कर रहे थे, बढ़ा रहे थे। और एक आपको पता है कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती हैं। गोरखे उनको चुभ रहे थे यहाँ पर, गोरखे जो थे और गोरखों को अंग्रेज, तो दो शक्तियाँ थी, पावरफुल शक्तियाँ थी, और वो एक दूसरे के साथ एक साथ इकट्ठी नहीं रह सकती थी। तो कुछ ना कुछ तो बहाना अंग्रेजों ने भी लेना था, और वो बहाना उनको मिल भी गया जब अमर सिंह थापा ने क्या किया, पंजाब में जो सरहंद है पंजाब में, वहाँ पर अंग्रेजों को छः गांव थे उनके ऊपर कब्जा करने की कोशिश कर ली। अमर सिंह थापा ने अटैक कर दिया वहाँ पर, और वहाँ से क्या हुआ, लड़ाई उसके बाद स्टार्ट होगी। तो ये जो इस लड़ाई को नाम दिया गया एंग्लो ने गोरखा वार, आंग्ल गोरखा वार या अंग्रेजों की और नेपालों की युद्ध का युद्ध। तो आंग्ल गोरखा वार जो हुई 1814 में स्टार्ट हुई और ये 1816 तक चली, दो साल तक चली रही। काफ़ी स्ट्रगल किया गोरखा ने, हमारे गोरखा भाई जो हैं बहुत बहादुरी से लड़े, लेकिन क्योंकि अंग्रेज जो थे उनके पास टेक्निक्स अच्छी थी, उनके पास दूरसंचार के साधन अच्छे थे, वहाँ पर उनके टाइम उनके पास दूरसंचार की व्यवस्था थी, उनके पास फैसिलिटीज़ अच्छी थी, उनके पास जो वेपन्स थे, हथियार थे, वो भी बहुत अच्छे थे, और इवन कि उनके पास रिसोर्सेज, पैसे भी बहुत अच्छे थे, वित्त जो था, फाइनेंस जो था वो भी अच्छा था। जबकि इसके उल्टा था किसके साथ, गोरखों के साथ। गोरखों में क्या था, गोरखों ने उसी टाइम कुछ समय पहले ही क्या था, महाराजा संसार चंद से युद्ध लड़ा था यहाँ पर, और संसार यहाँ पर आके उन्होंने कांगड़ा के किले को घेर रखा था। तो कुल मिला के वो फाइनेंशियली पैसों के रूप में क्या थे, वित्त की वित्तीय रूप में वो कमज़ोर हो चुके थे, पैसा उनके पास बहुत कम रह चुका था, और वो थोड़े से ऐसे भी कमज़ोर हो चुके थे क्योंकि बहुत लगातार लड़ाइयों में वो व्यस्त थे। नहीं, एक बात ये हुई। उसके बाद जो आ, उसके बाद अंग्रेज जो थे उनको पहाड़ी राज्य से जो थे, जितने भी पहाड़ी राज्य थे, उन्होंने सबने क्या किया, उनकी हेल्प कर दी। क्योंकि अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेज फूट डालो शासन करो की नीति अपनाते थे। उन्होंने क्या किया, अंग्रेजों ने पहाड़ी राज्यों को कहा कि आप हमारी हेल्प करो अगेंस्ट गोरखास, हम जो है आपको क्या करेंगे, स्वतंत्र घोषित कर देंगे। तो पहाड़ी राज्य उनके साथ मिल लिए। उसके बाद और जो कारण रहे, मैंने आपको बता दिया, दूरसंचार प्रणाली वो उनके पास नहीं थी। प्लानिंग के रूप में प्लानिंग भी प्लानिंग भी जो गोरखों की थी वो इतनी अच्छी नहीं थी जितनी अंग्रेजों की थी। और अंग्रेज अंग्रेज आपको पता है प्लानिंग उनकी अच्छी थी, उन्होंने लोगों को फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई। और साथ में क्या हुआ, संसाधन संसाधन भी अंग्रेजों के पास बहुत ज़्यादा थे। और इस युद्ध में नेपाल के जो नेपाल के जो गोरखा लड़े, उनके आपस में भी क्या था, सहमति नहीं थी, उनके में आपस में भी सहमति का अभाव था। तो सहमति भी नहीं थी आपस में, आपस में ही उनमें नहीं इतनी प्रॉपरली बन बनती थी। और इवन कि आप ध्यान रखें, अगर आप इस हिस्ट्री पढ़ी हो तो आपने देखा होगा, सुना होगा आपने, जो गोरखा थे वो गोरखा इवन की उस युद्ध में चप्पल पहन के लड़े थे। चप्पल उनके हाथ, पैरों में उनकी चप्पल पहनी थी और उनके पास हथियार तक नहीं थे और वो पत्थरों से लड़े थे। बहुत ब्रेवली, बहुत बहादुरी से वो लड़े थे गोरखा भाई। और फिर भी क्योंकि संसाधन उनके पास बहुत अच्छे थे अंग्रेजों के पास, इसलिए अंग्रेज जो था वो जीत गए। तो ये अंग्रेज जो जीत गए, अब हार गए गोरखे। जब गोरखा हार गए तो नेचुरल सा बात है कि अब दो पक्ष हार जीत, जो हार हारा हुआ पक्ष है उसको क्या करना पड़ेगा, या तो उसको वो मार देंगे या अगर अपनी जान बचानी है तो क्या करना पड़ेगा, उनको अपने उनको संधि करनी पड़ेगी। तो इन गोरखों को संधि करनी पड़ी और संधि की कुछ शर्तें रखी अंग्रेजों ने। अंग्रेजों ने शर्तें जो रखी उसमें नेपाल वालों को अपना सिक्किम का एरिया छोड़ना पड़ा, यहाँ से गढ़वाल छोड़ना पड़ा, कुमायूं छोड़ना पड़ा, हिमाचल तक पहुँच गए, ये सारा एरिया उनको छोड़ने पड़े। और जो बाउंड्रीज थी वो आगे जो प्रेजेंट बाउंड्री है नेपाल की वहाँ पहुँच गई आगे, और जो आज नेपाल है वहाँ पहुँच गई। तो ये हानियाँ हुई जो 25 साल पहले, जो 25 साल पहले तक नेपाल ने राज्य अपने अधीन कर रखे थे, वो भी अंग्रेजों को वापस देने पड़े। इस संधि की और भी कई शर्तें थी। वो क्या शर्तें थी संधि की शर्तें और ये क्या थी, और शर्तें थी कि जो जिन जिन राजाओं को जो जैसे सिक्किम की या, या फिर और तराई वाले क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र थी जो नेपाल ने छोड़े अंग्रेजों के लिए, उनको अंग्रेजों ने दो लाख रुपया, दो लाख रुपए पेंशन देने की घोषणा की हर साल, प्रति हर साल जो था दो लाख रुपए हर वर्ष उनको देने की घोषणा की अंग्रेजों ने। उसके बाद यहाँ पर जो पहले यहाँ पर जो नेपाल की बाउंड्री थी, यहाँ सतलुज नदी बहती थी, यहाँ तीस्ता नदी बहती थी, लेकिन वो बाउंड्री अब कम होके पहुँच गई थी। यहाँ पर मेची नदी बहती है अब, और यहाँ पर महाकाली नदी। तो महाकाली नदी तक ये बहुत छोटा सा एरिया रह चुका है, लगभग एक तिहाई हिस्सा इनको अपना छोड़ना पड़ा नेपाल वालों को। उसके बाद और क्या क्या संधि शर्तें थी इसकी। इस संधि की शर्तें ये थी कि जो सिक्किम जो है, सिक्किम के साथ कोई परेशानी उत्पन्न ना हो, कोई विवाद ना उत्पन्न हो, तो कोई भी अगर सिक्किम से रिलेटेड नेपाल वालों को प्रॉब्लम आती है तो कोई भी मामला वो किसके पास जाएगा, पहले पहले वो कंपनी के पास जाएगा, कंपनी वाले इसको डिसाइड करेंगे क्या करना है। उसके बाद नेपाल के एक और उनके ऊपर शर्त लाद दी गई कि नेपाल में जो नेपाल की सेना सेना है या कुछ और है, वहाँ पर कोई विदेशी अपनी विदेश सेना में किसी विदेशी की नियुक्ति नहीं कर पाएंगी, किसी ब्रिटिश की या यूरोपियन की सेवा नहीं ले पाएंगी, जबकि उससे पहले उनकी सेना में फ्रांसीसी जो थे वो पहले नियुक्त थे। तो ये भी एक बहुत बड़ी हानि थी नेपाल वालों के लिए। उसके बाद उन दोनों को एक और इसमें शर्त थी संधि में कि इन दोनों को ने, नेपाल वालों को, गोरखों को और इधर अंग्रेजों को एक दूसरे के दरबार में अपने अपने क्या करने पड़े, रखने पड़े, दूत रखने थे, पड़ने थे, मंत्री रखने पड़ने थे, ताकि उनमें संबंध जो है आपस में क्या रहें, बेहतर रहें। नेपाल वाले अंग्रेजों के दरबार में मंत्री नियुक्त करेंगे और अंग्रेज जो थे नेपाल के दरबार में मंत्री नियुक्त करेंगे, ताकि क्या हो उनमें आपस में संबंध जो है ठीक रहें। अगर कोई दिक्कत आए तो उन मंत्रियों की हेल्प से उसको सॉल्व किया जा सके। उसके बाद ये तो होगी सन 1816 की बात। तो बहुत बड़ा एरिया नेपाल ने गुम अपना गवा दिया। लेकिन इसके बाद सन अठारह सौ सत्तावन में, अगर आपने सुना हो, अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ, भारत में क्या हुआ, क्रांति हुई, भारतीय क्रांति, अठारह सौ क्रांति सत्तावन की क्रांति आपने सुनी होगी। उस समय नेपाल वालों ने क्या किया, गोरखों ने अंग्रेजों का साथ दिया था, हेल्प की थी। तो उस हेल्प के बदले क्या किया अंग्रेजों ने 1860 में, 1860 में तराई का हिस्सा, यहाँ प्लेन जैसा हिस्सा, तराई का हिस्सा, काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है नेपाल को वापस कर दिया उस हेल्प के बदले जो अठारह सौ सत्तावन में नेपाल ने की थी उनकी। और जबकि कुछ हिस्सा, कुछ हिस्सा 1816 में भी दिया गया था, तराई का कुछ हिस्सा 1816 में भी वापस किया गया था नेपाल को अंग्रेजों के द्वारा। तो ये हुई सुगौली की संधि। सुगौली की संधि इसलिए कहा जाता है क्योंकि संधि Sugauli में हुई थी। ये Sugauli जो प्लेस है ये बिहार के चंपारण जिले में है, कई बुक्स में इसको यूपी लिखा जाता है। तो चंपारण जिले में है बिहार के, और वहाँ पर ये संधि साइन हुई थी। संधि के ऊपर साइन मैंने आपको बता दिया कि किस किस ने किए, नेपाल की ओर से गजराज मिश्र ने और कंपनी की ओर से पेरिस ब्रॉडशॉ ने किए।
और चार मार्च चार मार्च 1816 को, चार मार्च 1816 को सन, उन पत्रों का आदान प्रदान हुआ था, उस दिन वो लागू हुई थी। और पर उन जो संधि पत्र थे आदान प्रदान उनका किसके बीच में हुआ? डेविड डेविड ऑक्टरलोनी डेविड ऑक्टरलोनी ये अंग्रेज थे और नेपाल की ओर से चंद्रशेखर उपाध्याय चंद्रशेखर उपाध्याय नेपाल की ओर से और अंग्रेजों की ओर से डेविड ऑक्टरलोनी के बीच में संधि पत्रों का जिनके ऊपर साइन हुए थे वो एक्सचेंज किया गया था। उसके बाद ये जो था ये होगी सुगौली की संधि। अब इस संधि के अब भी जो था, अब भी इसके थोड़े से दिक्कत आती है इस संधि की वजह से। वो संधि की वजह से दिक्कत क्यों आ रही है? क्योंकि ये जो संधि है इसमें कोई प्रॉपरली डिमार्केशन की लाइन नहीं लगी है और लगभग लगभग आप समझिए साठ हज़ार किलोमीटर, साठ हज़ार किलोमीटर एरिया जो है वो विवाद का क्षेत्र माना जाता, वहाँ पर विवाद रहता है इंडिया और नेपाल के बीच में अभी भी। अभी तो आप सुन रहे होंगे kalapani lipulekh का विवाद चला हुआ है, तो kalapani lipulekh का विवाद भी इसी चक्कर में चला हुआ है क्योंकि वो प्रॉपर डिमार्क्स नहीं है जहाँ पर अब जो है वैसे लाइन नहीं है कि जहाँ पर ये कहा जा सके कि ये एक बाउंड्री है। तो इस kalapani lipulekh के अलावा भी सुस्ता, मेची, टनकपुर और संदकपुर, पशुपति नगर, ये बहुत से एरिए हैं जहाँ पर विवाद है अभी भी। तो ये विवाद का कारण है क्योंकि यहाँ पर जो संधि के कारण, जो संधि में सिर्फ ये था कि यहाँ पर महाकाली नदी, यहाँ पर ये, वहाँ पर वो, वो प्रॉपर एक लाइन से इस, उस लाइन एरिया को रेखांकित नहीं किया गया था। तो ये थी सुगौली की संधि और इसके महत्वपूर्ण बिंदु। तो बहुत इम्पोर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और बहुत से एग्जाम में ये क्वेश्चन आते रहते हैं। एग्जैक्टली हम बात करें तो एग्जैक्टली ये जो युद्ध चला था एक साल आठ महीने तीन दिन लग चला था। तो ये तो था इस युद्ध के बारे में, इस संधि के बारे में। अगर आपको कोई इस दिक्कत लग रही है तो आप इस वीडियो को दो तीन बार रिवाइंड करके देखें, साथ में नोट्स बनाएं, आपके जो सारे कन्फ्यूज़न है वो दूर होंगे। स्टिल अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करें, कमेंट सेक्शन में लिखें, हम डेफिनेटली उसको एड्रेस करेंगे और उसके ऊपर वीडियो बना के आपका जो डाउट होगा वो दूर करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें और अगर अपने इसको फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करें। और साथ में अगर आप हमारे चैनल पर भी नए नए हैं और अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़रूर ज़रूर करें। तो till my next video, keep learning, thank you.